जतिन दास और अदीब वर्षा दास की बेटी नंदिता दास आज है हमारे रूबरू।
आप नंदिता हैं कि नौंदिता हैं?
<laughs> पहली गलतफहमी मैं अभी साफ कर देती हूँ कि मैं बंगाली नहीं हूँ, इसलिए मैं नोंदिता नहीं हूँ, मैं नंदिता हूँ।
हम्म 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 अच्छा।
मेरे पिताजी उड़ीसा के हैं और माँ गुजरात की हैं।
हम्म।
अच्छा वो आपने पूछ लिया क्योंकि ज़्यादातर लोग समझते हैं कि मैं बंगाली हूँ।
ये बताइए कि आप हैं क्या?
अच्छा।
आप साहब एक्टर भी हैं, आप एक्टिविस्ट भी हैं, आप प्ले राइट भी हैं, आप थिएटर में भी दिलचस्पी रखती हैं, डायरेक्टर भी आप हैं, प्रोफेशन में आप क्या हैं?
जी। डायरेक्टर भी हूँ, माँ भी हूँ। मुझे कभी महसूस नहीं हुई ये ज़रूरत कि मैं अपने आप को उस तरह से डिफ़ाइन करूँ या ये जैसे होता है ना, आप किसी पार्टी में मिलते हैं तो आप क्या करते हैं, तो एक लाइन में जवाब हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है कि मैं इन्वेस्टमेंट बैंकर हूँ, मैं राइटर हूँ, मैं ये हूँ।
हम्म।
और मेरे ख्याल से मेरे पिताजी भी कुछ ऐसे ही हैं, even though he is a painter, पर आप जानते हैं कुकिंग को उतनी ही दिलचस्पी से करते हैं, गार्डनिंग को भी उतनी दिलचस्पी से करते हैं। छः हज़ार उनके पास हैंड फैंस हैं, तो क्या वो कलेक्टर हैं? ज़रूरत नहीं है आपको कि कोई आप एक ही चीज़ हो, आप ये भी करें वो भी करें। आपका कोई एक ऑक्यूपेशन या एक प्रोफेशन, सिर्फ जब फॉर्म भरना पड़ता है कभी कभार और ऑक्यूपेशन लिखना पड़ता है तो मैं सोचती हूँ यहाँ मैं क्या लिखूँ। तो एक्टर का एक ठप्पा, क्योंकि वो एक पब्लिक स्पेस में है,
कमर्शियल फिल्म से आपका क्या रिश्ता रहा है?
कोई रिश्ता नहीं है। Again going back to my upbringing, मेरे माँ बाप फिल्में नहीं देखते थे तो मैं भी उन, मतलब that was never a form of entertainment. जब मैं कॉलेज में आई तो और तब से मुझे लगता था कि बहुत कम लोग फिल्में देखते हैं, क्योंकि मेरे इर्द गिर्द जो लोग थे वो ज़्यादा देखते नहीं थे। तो कई बार मुझे फिल्म इंडस्ट्री में शुरू के दिनों में लोग समझते थे ये अपने आप को बहुत ज़्यादा मतलब समझती है और एरोगेंट है, she looks down upon commercial cinema. But मुझे सच में ये नहीं मालूम था कि इसका इतना गहरा और इतना वाइड स्प्रेड असर है, क्योंकि हम लोग कई बार जो खुद पे जो बीतती है उससे एक्स्ट्रापोलेट करते हैं, उससे समझते हैं कि भाई हमें जैसा लगता है वैसे दूसरों को लगता होगा।
हम्म हम्म
अब मैं ये ज़रूर मानती हूँ कि फ़िल्मों का बहुत, हिंदी बॉलीवुड का, चाहे साउथ में you know Chennai में अगर हैं तो आप तमिल सिनेमा का का कमर्शियल सिनेमा का असर बहुत गहरा है, लेकिन हर तरह के लोग हैं और उसकी जगह हमें मिलनी चाहिए। तो मेरी खुद की ज़िंदगी में उस तरह का कोई इन्फ्लुएंस नहीं रहा। इसीलिए कई बार जब लोग पूछते हैं तुम कमर्शियल फिल्म्स क्यों नहीं करती, तुम दोनों कर सकती थी, तुमने you have missed the bus, तुम ये मार्केटेबल भी हो जाती और अपने तरीके भी काम करती वगैरह वगैरह। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि जैसे एक वेजिटेरियन को अगर आप दस बार कहें कि ये बिरयानी बहुत जायकेदार है या कबाब बहुत अच्छा है, तो वो शायद मेरी माँ तो नहीं खाएंगी, वो वेजिटेरियन है, तो मेरे लिए वो कुछ उस तरह का है और इसीलिए मेरा रिश्ता दूर का है।
हम्म हम्म। नहीं, एक मैं बताऊं क्यों मैंने सवाल किया।
जी जी जी।
आपके लिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एक बहुत बड़ा आईन है।
एब्सोल्युटली
क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए एक्सप्रेशन ज़रूरी है?
हम्म।
वो थिएटर में हो कि सिनेमा में हो कि आर्ट सिनेमा में हो, कमर्शियल सिनेमा में हो, ये आपको डिसाइड करना है।
बिल्कुल। जी, कोई भी मतलब
वो क्या आपने डिसाइड किया है?
जी डिसाइड किया है, कुछ खुद ब खुद हुआ है। मैं पहले एनजीओ के साथ जुड़ी थी, मेरी मास्टर्स इन सोशल वर्क है, तो मैं उसके बाद फ़िल्मों में आई। तो ऐसा नहीं था कि मुझे हमेशा से कोई एक्टर बनना था और चलिए अब फ़िल्म करते हैं, बल्कि उल्टा हुआ। मेरी फ़िल्मों की जो चॉइसेस थी वो उसके पहले के जो मेरे एनजीओ के दिन थे, जहाँ मैंने औरतों के साथ काम किया, बच्चों के साथ काफ़ी गहराई से जुड़ के काम किया, वो सारी चीज़ें या और मसलों के साथ जो मैं जुड़ी थी through my street theatre, Safdar Hashmi के ग्रुप के साथ जो मैं जुड़ी हुई थी, वो सारी चीज़ों ने इम्पैक्ट किया मेरी फिल्मी चॉइसेस पर भी। जिस तरह की फ़िल्में मैं खुद देखना चाहती थी वो थी इंडिपेंडेंट सिनेमा, चाहे वर्ल्ड सिनेमा हो, चाहे हमारे मुल्क का जो अलग, जैसे फ्रेंच एम्बेसी में हम लोग देखा करते थे त्रूफो और गोदाद, रशियन सेंटर में देखते थे ताकोव्स्की और फिर you know Eisenstein की फिल्म्स देखी।
एग्जाम्पल
इंडिया में अदूर गोपालकृष्णन है, मृणाल सेन है, गिरीश कासरवल्ली हैं, इन सब की फिल्में देखकर बड़े हुए। तो ऑटोमेटिकली उस तरह का एक टेस्ट डेवलप हुआ और उस तरह की स्टोरीज, उस तरह की कहानियाँ, उस तरह के चीज़ों का एक हिस्सा बनने की इच्छा थी। तो फिल्मों में जब मैं आई भी बाय डिफ़ॉल्ट, उसी तरह की फिल्मों से मैं ज़्यादा अट्रैक्ट हुई।
जी।
फिर धीरे धीरे रीजनल फिल्म्स के ऑफर्स जब आने लगे और ये लगने लगा कि हिंदी फिल्मों में इस तरह की फिल्में बहुत कम हैं और सारी फिल्में मेरे पास भी नहीं आ रही हैं। मैं दिल्ली में रहती थी, ज़्यादातर साल मैंने यहीं पर गुजारे हैं, तो जिसकी वजह से मैंने रीजनल सिनेमा को भी एक्सप्लोर करना शुरू किया और वहाँ पाया कि लोग बल्कि कम कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं और ज़्यादा कन्विक्शन से काम करते हैं, because they have to operate in a smaller pond. यहाँ एक इंडिपेंडेंट सिनेमा को भी कमर्शियल सिनेमा के लोगों के साथ compete करना है, वही होर्डिंग्स, वही टीवी चैनल पे एड्स दिखाने पड़ते हैं। उसकी वजह से रीजनल सिनेमा में <clears throat> मैं ज़्यादा जाने लगी और मुझे वहाँ ज़्यादा एक तरह से सेटिस्फैक्शन भी मिलने लगा। और मैंने अदूर गोपालकृष्णन के साथ काम किया, मृणाल सेन के साथ काम किया।
कैसा कैसा काम?
<clears throat> बहुत अच्छा, मतलब उनका उनका कन्विक्शन इस तरह के सिनेमा में नहीं पर दुनिया, ज़िंदगी, जो सारे मसले हैं उन सबसे जो जुड़ाव है, दैट इज़ मच डीपर. उनके लिए एक मीन्स ऑफ एक्सप्रेशन है, it's not only an end in itself.
Audience क्यों नहीं है?
वो तो हर आप हर मुल्क में देखिए, जो भी कमर्शियल चीज़ें हैं उसके प्रति हमेशा ज़्यादा झुकाव। हॉलीवुड ने यूरोपियन सिनेमा को काफ़ी हद तक डिस्ट्रॉय कर दिया है।
जी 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 जी। ये भंवरी देवी रेप केस में आपका इन्वॉल्वमेंट कैसे कैसे शुरू हुआ?
जी। सबसे पहले तो क्योंकि मैं कॉलेज में थी और जब ये इंसिडेंट हुआ तो उनके अगेंस्ट रैली में भी मैं गई और भंवरी देवी और कई एनजीओ जो उनके साथ जुड़े थे उन सब के साथ मैंने भी एक आवाज़ उठाने की कोशिश की थी एज ए यंग स्टूडेंट। 2012 में जो निर्भया का केस हुआ ना, वो पहला उस तरह का केस था ना आखिरी।
लेकिन इस तरह के केसेस आए दिन हो रहे हैं माइनर्स के साथ। आप किसी भी दिन का अखबार उठा लीजिए, चाहे पहले पन्ने पे हो, अगर दिल्ली बॉम्बे में है तो पहले पन्ने पे होगा, थोड़े छोटे शहर में है तो तीसरे पन्ने पे होगा, और अगर किसी गांव में या किसी ट्राइबल के साथ या दलित के साथ हो रहा है तो और शायद अंदर होगा। पर ये
तो इसका मतलब ये केसेस उठते रहेंगे लेकिन सोशल रिफॉर्म बिल्कुल नहीं।
कई बार मायूसी का अगर हम माहौल देखें तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हर रोज़ केस इस तरह से उठ रहे हैं, कुछ कैंडल लाइट मार्चेस या चिल्ला, वो सब भी ज़रूरी है, मैंने ये नहीं कह रही कि नहीं ज़रूरत है उसकी। 2012 के बाद I think कुछ तो बदला है, कहीं पर ये टॉलरेंस टू वायलेंस कम हुई है कहीं पर। अभी जो केसेस सामने आके आ रहे हैं वो तो एक तरह से बहुत अच्छी चीज़ है। दिल्ली में मैंने सुना है 200% राइज हुआ है सिर्फ रिपोर्टिंग में, यानी लोग अब चुप नहीं रहना चाह रहे हैं। ये बहुत अपने आप में अच्छी चीज़ है कि लड़कियां खुद कह रही हैं कि मैं क्यों अशेम्ड हूँ, परिवार वालों से लड़ रही हैं, परिवार वाले खुद कह रहे हैं कि नहीं हम इस बात पे चुप नहीं रहेंगे। ये तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि क्योंकि जब तक हमें कल्चर ऑफ साइलेंस बनाए रखेंगे इन चीज़ों पे तब और बुरा होगा, क्योंकि हम उससे लड़ेंगे ही नहीं। बट सिर्फ कहने से और बोलने से भी बात नहीं बदलने वाली है। इसके लिए हमें हमें प्रेस करना पड़ेगा कि एफआईआर सही तरह से दर्ज हो, सेंसिटिव पुलिस वाले हों कि लोग, औरतें अपने आप को सेफ फील करें वहाँ बोलने के लिए, फास्ट कन्विक्शन रेट हो। जब कोई केस होता है तो एक फास्ट ट्रैक सिर्फ एक केस के लिए मत आप डिमांड करिए, हर इस तरह के केस में फास्ट ट्रैक हो, पनिशमेंट हाईएस्ट पनिशमेंट हो। पर इसमें सिर्फ मैं अगर एक चीज़ खाली ऐड करना चाहूँगी कि इस सब के जो रूट कॉज है वो है औरत की सोसाइटी में जो एक जो जिस तरह से एक औरत को देखा जाता है, जब तक वो मानसिकता, वो सोच जब तक नहीं बदलेगी तब तक मेरे ख्याल से ये सारी चीज़ें शॉर्ट टर्म और ऊपरी चीज़ें हैं, इनको भी करते रहना पड़ेगा, लेकिन एट the root उस बुनियादी चीज़ को।
अब ये बताइए आपने एक जरा, अब वो तो साहब उसको बदलने में नंदिता, मैं आपको क्या बताऊं, एक हमारे यहाँ ठुमरी के बोल हैं, मसलन डुलाए जाओ बेलना मारी जइहो, क्या मतलब है?
जी। जी। जी।
वो लेटे हुए हैं, थक के आए हैं, तुम बेलना पंखा झले जाओ, अगर रुकी तो मारी जाओगी।
हम्म। हम्म।
अब ये साहब बड़ा रोमांटिक गीत समझा जाता है।
हम्म।
ये आपके कल्चर को कितना सदियों से इंटरनलाइज कर रखा है आपने।
सोचिए, लेकिन इसका एक ऑप्टिमिस्टिक जवाब अगर मैं सोचूं तो ये होगा कि सिर्फ एक gen, it takes only one generation to change. यानी अगर मैं अपने बेटे को या बेटी को अलग तरीके से उनकी परवरिश करूंगी, चाहे मेरे साथ कुछ भी हुआ हो, चाहे मैंने वो ही सीखा हो, मतलब मैं तो बहुत फॉर्चुनेट हूँ, लेकिन अगर मैं ऐसी औरत होती जिसने यही सीखा है कि भाई झुक के चलो, ऊंचा ना बोलो, पंखा झलते रहो, रुको मत वगैरह, लेकिन अगर मैं अपनी बेटी और बेटे की परवरिश अलग करूंगी तो ऑलरेडी वो चेंज हो गया है, क्योंकि वो अलग तरीके से बड़े होंगे, उनकी सोच अलग होगी और वो कभी भी उस चीज़ को आगे नहीं चलाएंगे।
बहुत मुश्किल है दुनिया का संवरना, तेरी जुल्फों का पेचो खम नहीं है।
मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। <laughs>
सियाह सीता हमेशा चार कदम पीछे ही चलेंगी जब तक कि ये एपिक प्ले आउट होगी। आप क्या करेंगी?
इसीलिए और और एपिक्स बनाइए ना, और रोल मॉडल्स बनाइए। तो सीता ने भी अगर उस उसी कहानी में से अगर हम वो लें कि जब उन पे शक किया गया, उन्होंने कहा मुझे नहीं रहना है भाई ऐसे आदमी के साथ, धरती फट जा और मैं अंदर चली जाऊं।
हम्म हम्म जी जी जी।
उन्होंने अपनी इज्जत रखी।
नंदिता, आपने पाकिस्तानी फिल्मों में भी काम किया, एक पाकिस्तान एक्सपीरियंस कैसा रहा वो?
एक पाकिस्तानी फिल्म में किया जी, बहुत बढ़िया। रामचंद पाकिस्तानी एक फिल्म थी, मेरी पुरानी दोस्त थी, पहले से मैं जानती थी महरीन जब्बार को।
जी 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 जी।
वो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन है और मैं बिल्कुल नॉन वेजिटेरियन हूँ।
हम्म हम्म
तो वहाँ लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते थे कि अच्छा आप तो इंडिया से हैं तो वेजिटेरियन खाती होंगी। तो मैंने कहा जी नहीं, मैं नॉन वेज खाती हूँ। Pakistan again is a very मतलब टेंस्ड हमारा एक इमेज है और मैं कई बार जा चुकी हूँ, तो मैं कह सकती हूँ कि वहाँ कई पीस इनिशिएटिव्स के दौरान मैं गई थी।
हम्म हम्म।
और मेरे ख्याल से अगर हमारा वीज़ा ज़रा खुल जाए तो लोग अपनी आंखों से देखकर आ जाएं और वहाँ के लोग भी यहाँ देख लें कि हम लोगों में कितनी सिमिलैरिटीज़ हैं। और
वही सिमिलैरिटीज हमारे दोस्ती की दुश्मन है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि अगर हम एक ही हैं तो फिर हम अलग क्यों हैं।
<laughs> नहीं, अलग अलग मुल्क हो सकते हैं। यूरोप में यूरोपियन यूनियन बनाई है,
तो फिल्म चली कैसी?
अच्छी चली। मतलब इस तरह की फिल्में चली, आप किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, करण जौहर की फिल्म के हिसाब से तो नहीं, <laughs> लेकिन आजकल इंडिपेंडेंट सिनेमा का एक अपना एक अपनी लाइफ होती है, क्योंकि वो डीवीडी पे आ जाती है, फिर अलग अलग फॉर्मेट्स पे, यूट्यूब पे आ जाती है।
नहीं,
तो इस तरह से I think Ramchand Pakistani did pretty well. Festival circuit में भी अच्छा हुआ। और उसी के बाद मैंने अपनी डायरेक्टोरियल फिल्म फिराक बनाई थी, तो काफ़ी फेस्टिवल्स में मैं दोनों फिल्मों को रिप्रेजेंट।
मैं फिराक पे धीरे धीरे आने वाला था, आप तेजी से आ गई।
<laughs>
फिराक जो आपने फिल्म बनाई, पचास फिल्म फेस्टिवल्स में आप उसको लेके गई, उसकी अपील किस वजह से थी?
जी जी
क्या इवेंट की वजह से थी? अगर वो इवेंट 2002 ना हुआ होता, फर्ज कीजिए।
जी जी बिल्कुल, मेरे ख्याल से तब भी उतनी ही रिलेट करती, क्योंकि जब मैंने फिल्म बनाई थी मैंने सोचा था मैं किसी फेस्टिवल को नहीं भेजूंगी, जबकि मैं इतने फेस्टिवल्स जा चुकी थी एज एन एक्टर, पर मुझे लगा शायद बाहर के लोग इससे रिलेट नहीं करेंगे, क्योंकि इसके रेफरेंसेस, कॉन्टेक्स्ट बहुत यहाँ के हैं, अपने लोगों के लिए एज they से बनाई थी। And I was very pleasantly surprised कि जब मैं अलग अलग मुल्कों में जाती थी, चाहे आप मैं इस्तानबुल गई, व्लादिवोस्तोक रशिया में गई, डर्बन साउथ अफ्रीका में गई, अमेरिका में गई, हर मुल्क में लोग उससे कनेक्ट कर पा रहे थे, क्योंकि हर मुल्क में प्रेजुडिस है, हर मुल्क में आइडेंटिटी से लड़ाई है, हर मुल्क में हम और आप और या वो, उसकी एक दूरी है, तो मसले सारे वही हैं।
हम्म हम्म। थिएटर में मैंने जो प्ले आपका देखा, जो आप और आपके शौहर ने मिलके, ये अपनी तफरीह के लिए आपने कहा चलो दोनों इससे पहले कि एक दूसरे से बोर हों कि मिलके एक स्क्रिप्ट लिखते हैं, फिर दोनों मिलके एक्ट करते हैं, उससे रिश्ता भी बना रहेगा और एक चीज़ भी चल जाएगी।
जी हस्बैंड बिल्कुल।
<laughs> ऐसा ही हुआ था क्या?
कुछ कुछ ऐसा था, मतलब कुछ कुछ ऐसा था कि मुझे कुछ क्रिएटिव करने का मन भी था और मैं बहुत जगल कर रही थी, छोटा बच्चा था, चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी की चेयरपर्सन थी, कुछ एक्टिंग भी कर रही थी, मेरा एक मंथली कॉलम आता है वो भी लिख रही थी, और साथ साथ घर की भी एक सारी जो जिम्मेदारियां हैं, जो ट्रेडिशनल रोल्स औरतें आज भी, मेरे जैसी औरतें जो अपने आप को बहुत वोकल और प्रोग्रेसिव समझती हैं, फिर भी वो सारी चीज़ें जो निभानी पड़ती है उसी हद तक जितनी शायद एक घरेलू औरत को करनी पड़ती है।
हैं?
तो इन सब चीज़ों के दौरान मेरा, मुझे ये लगा कि मैं क्यों ना ये नाटक लिखूं, घर में ही रिहर्सल कर लेंगे। मेरे हस्बैंड को भी एक्टिंग करने का थोड़ा शौक था, मैंने कहा चलो तुमको हम एक्टिंग भी करवा देते हैं और ये हो जाएगा। लेकिन उससे ज़्यादा मुश्किल था, इतना आसान भी नहीं था। जब चीज़ें खुद की ज़िंदगी के करीब हों या अपने दोस्तों की ज़िंदगियों से भी ली गई हों तो उसमें एक टेंशन भी रहता है। आप एक रियल लाइफ हस्बैंड के साथ जो सारा अपना गुस्सा दिन का है वो नाटक में डाल देते हैं, स्क्रिप्ट में डाल देते हैं। कई बार सुबोध मुझे कहते थे तुम तो सारे मेरे डायलॉग्स स्क्रिप्ट में डाल दिए, अब तो तुम्हें मुझे स्क्रिप्ट क्रेडिट भी देना पड़ेगा क्योंकि सारी हमारी कॉन्वर्सेशंस इसमें हैं। लेकिन उसे भी करने के बाद जैसे रिलेट की बात है, बहुत लोगों के साथ ये रेजोनेट किया है, ख़ास तौर से औरतों के साथ। जब भी वो प्ले देख के आते हैं मुझे आके कहते हैं ये तो मेरी कहानी थी, आपको कैसे पता चली? क्योंकि वही है, ये घर घर की कहानी है एक तरह से।
आपने हबीब तनवीर के साथ भी काम किया, वो एक्सपीरियंस कैसा था?
जी, बहुत ही मज़े का, यानी उस तरह मेरे ख्याल से बहुत ही कम लोग शायद आज होंगे जो इतने प्यार से, लगन से, इतना डूब के काम करते हैं।
यानी
एक तो नया थिएटर अपने आप में ये छत्तीसगढ़ी एक्टर्स के साथ काम करना, उनकी जो फोक, उनका जो अपना जो ट्रेडिशन है फोक थिएटर, उसको उन्होंने संजो के रखा और उसके साथ साथ मॉडर्न प्रोग्रेसिव आइडियाज़ को उसमें डाला, कंटेम्प्रेराइज किया, वो अपने आप में बहुत बढ़िया चीज़ है। उनका जो रिश्ता है उन एक्टर्स के साथ, उनके पूरे परिवार का, मोनिका दी जो उनकी वाइफ थी, जो नगीन उनकी बेटी, पूरा घर पूरा परिवार एक घुला मिला था। और, और वो रिहर्सल मतलब दो तीन महीने आप शो की बात भूल जाइए, आप बस रिहर्सल करिए। तो वो एक जो तरीका है, जो जर्नी की बात है, जो मेरे पिताजी भी हमेशा कहते हैं जी journey is more important than the destination. तो वो चीज़ जो मैंने अपने घर में भी सीखी है, वो एक तरह से उसका एक एक्सटेंशन था।
जी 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 जी। अल्बर्ट पिंटो वाली फिल्म जो सईद मिर्ज़ा ने बनाई थी, उसको इस वक्त दोबारा बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई?
अब जो डायरेक्टर जिन्होंने इसको दोबारा बनाने की कोशिश की है, उनका नाम है सौमित्र रानडे।
जी।
उन्होंने उसका एक अलग टेक, वो एक्चुअली रीमेक नहीं है, it's a conceptual remake. तो नाम सब वही हैं। और आज के, आज का जो यूथ है वो क्यों इतने गुस्से में है उसके बारे में बात है, लेकिन बिल्कुल एक अलग टेक से है।
सोशल मीडिया के बारे में आपके कुछ व्यूज़ हैं, वो क्या है?
जी, बहुत डरते डरते आई थी क्योंकि मुझे इसके बारे में ज़्यादा पता भी नहीं है।
हाँ।
और आने के बाद मैं थोड़ी थोड़ी हिल भी गई थी सच बताऊं तो, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें लिखी जो बहुत ही सिविल तरीके से, जैसे आप और हम बात कर रहे हैं, जब भी मैं कुछ लिखती थी दस सेकंड में जिस तरह के जवाब आते थे, इतने सारे विट्रियोलिक मैसेजेस आ जाते थे You and your kid go to Pakistan, kid को भी ले आते थे, सीधा पाकिस्तान जाइए, आपको हम टुकड़ों में काट देंगे, go get raped in Pakistan, इस तरह की घिनौनी, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें तो जो मैं आपके सामने बोल भी नहीं सकती, इस तरह की चीज़ें आती थी। तो मैंने फिर ये भी लिखना शुरू किया कि इसके लिए बहुत मोटी चमड़ी चाहिए इस सोशल मीडिया में एंगेज होने के लिए। सब लोग कहते हैं अगर इतने तुम्हें बुरे ट्वीट आते हैं उसको डिलीट कर दिया करो। ऐसे क्यों डिलीट करें, ये चीज़ें भी एग्जिस्ट करती हैं और लोग देखें और और लोग कई बार जवाब देते हैं। बीच बीच में एक आधा कोई आ जाता है कि आप इन सबसे घबराइएगा मत, ट्वीट करना बंद मत करिएगा। उसकी वजह से मुझे एक तरह से कैटलिस्ट बनने का भी मौका मिला। कई बार ऐसे कई कैंपेन्स हैं, पिटिशन्स हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, फिल्में जो अपना क्राउड फंडिंग कर रही हैं वो मुझे लिख देती हैं कि आप क्या सपोर्ट कर सकती हैं,
डार्क इज ब्यूटीफुल दरअसल एक्सप्रेशन है वो है ब्लैक इज ब्यूटीफुल. तो ब्लैक इज ब्यूटीफुल से डार्क इज ब्यूटीफुल में ये अंतर आपने क्यों पैदा किया?
जो अमेरिका में था। पहली बात मैंने नहीं किया, कई लोग समझते हैं कि ये कैंपेन मैंने शुरू किया। ये विमेन ऑफ वर्थ नाम की कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने ये डार्क इज ब्यूटीफुल शुरू किया। और पर I think it was more a reaction, क्योंकि फेयर is fair and lovely और फेयर इज लवली सब कुछ इतनी बार कहा गया है, इन रिस्पॉन्स कहा गया कि डार्क इज ब्यूटीफुल. यहाँ क्योंकि लफ्ज़ जो डार्क बहुत इस्तेमाल होता है, जैसे मुझे मालूम है बचपन से कहा जाता था नाक नक्शे अच्छे हैं लेकिन बेचारी सांवली है, she is a bit dark, you know.
हम्म, हम्म। ये ये सा, सांवली हमारे यहाँ तो साहब सांवलेपन की का हुस्न है,
<laughs> ये सब कहने की बातें हैं। आप मैट्रिमोनियल एड्स देखिए जो इतने सालों से वही कह रहे हैं, फेयर होमली कॉन्वेंट एडुकेटेड, तो इसीलिए उसमें कोई बदलाव नहीं आया है।
इससे उस हाँ ये तो है
और अगर आप देखें प्रोडक्ट्स बढ़ते जा रहे हैं आजकल, यूरोपियन अमेरिकन कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स की भी एक वाइटनिंग लाइन है हर जगह, जिस तरह से वाइटनिंग क्रीम्स, और बस सात दिन में आप you know सांवले से गोरे हो सकते, गोरे से और गोरे हो सकते हैं।
जी, शेड्स बहुत ही चले जा रहे, गोरे हो जाएंगे। लाहौल
और अगर आप गोरे हो गए तो आप सक्सेसफुल होंगे, आपको अच्छा लवर मिलेगा, आपको अच्छा पति मिलेगा, मतलब आपकी दुनिया बस बहुत खूबसूरत हो जाएगी।
तोबा तोबा तोबा।
और अगर आप सांवले हैं so it's doomsday, you are good for nothing. ये हर एड आपको दस बार कह रहा है, हर मैगजीन आपको कह रही है, हर होर्डिंग कह रही है, फिल्में कह रही हैं, टेलीविज़न कह रहा है।
ये क्यों है?
ये हमारी जो कास्ट सिस्टम, स्पेशली हिंदू, उसमें जो कास्ट सिस्टम है जहाँ पर ब्राह्मण थे क्योंकि वो अपर कास्ट थे, आर्यन के डिसेंडेंट्स थे, घरों में रह के इंटेलेक्चुअल चीज़ें करते थे, जबकि जो शूद्र थे, छोटी निम्न वर्ग के जो लोग हैं वो खेतों में काम करते थे, काले हो जाते थे वगैरह। तो कुछ उस उसको कहते हैं कि इस वजह से है, कुछ कॉलोनियल हैंगअप को कहते हैं कि ये ज़्यादा पिछले 200 साल में जो हमारे ऊपर हुकूमत की अंग्रेज़ों ने, जो गोरे थे वो हमारे माई बाप थे, तो उनकी वजह से हो गया है।
पर खैर इसके रूट्स में जाने की बजाय तो रियलिटी is कि आज के ज़माने में जब हम इतनी और चीज़ें प्रोग्रेसिव चीज़ों की बातें करते हैं, कहते हैं कि औरतें अब कई चीज़ों में काम कर रही हैं, बोल रही हैं, ज़्यादा आउटस्पोकन हो गई हैं, उसके साथ साथ ये जो दो कदम पीछे होने की जो बात चल रही है कि एंड प्रोडक्ट्स इतने क्यों बढ़ रहे हैं, प्रेजुडिस अगर नहीं होता तो कोई उसका फ़ायदा उठाने का कोई मतलब उसी उसी का फ़ायदा एक तरह से उठाया जा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
They are cashing in on the prejudice. बहुत सारी अब लड़कियां मुझे मतलब लिटरली सड़कों पे रोक के बोलती हैं कि thank you for that campaign, you know I feel better about myself.
ji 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 जी जी जी।
इतने ईमेल्स मुझे आने लगे, मुझे भी लगा कि मैं जैसे कई कैंपेन्स को सपोर्ट करती हूँ, ये एक और चीज़ है। मुझे मालूम था कि एक बहुत एक अहम मुद्दा है, लेकिन इतना अहम है ये शायद मुझे भी नहीं लगा था, because again thanks to my parents जिन्होंने ये कॉम्प्लेक्स मेरे दिलो दिमाग में नहीं डाला था।
एक ऐसे फनकार ख़ानदान से आप हैं, उसमें रहना और उसमें बढ़ बड़ा होना ज़रा सा ऐसा नहीं लगता कि जैसे सबसे अलग आपकी उठान हुई, सबसे अलग आपकी परवरिश हुई? देखिए प्रिविलेज कई तरीके के होते हैं।
नहीं, सही बात है, ये बहुत बड़ा प्रिविलेज है बल्कि। तो एक आर्टिस्टिक फैमिली, आप जैसे लोग आते थे घर, अलग अलग तरह के writers, you know, film makers, painters, theatre वाले, म्यूज़िक, इस तरह की चीज़ें देखना, और फादर खाना बना रहे हैं, माँ ऑफिस जा रही हैं। जैसे बचपन में मुझे लगता था कि माएँ ऑफिस जाती हैं और जो पिताजी हैं वो घर पे बैठ के खाना साफ़ करना ये सब करते हैं और शौकिया तौर पे पेंटिंग करते हैं। तो एक तरह से जो रोल रिवर्सल हुआ, तो ये सारी चीज़ें और जो आज़ादी मिली एक खुले तरीके से सोचने की, सवाल उठाने की, वो सारी चीज़ें जो आई, उसका उसका जो मतलब एक जो प्रिविलेज जिसको आपने कहा, वो अब ज़्यादा महसूस होता है, क्योंकि देखते हैं कि लोग ज़्यादातर एक तरह से चलते हैं, पढ़ाई को ही बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं, या सक्सेस, हमारे वोकेबुलरी में सक्सेस, करियर, इस तरह के वर्ड्स ही नहीं थे, मतलब प्रैक्टिकल ये चीज़ भी नहीं, दौलत, मनी तो का तो खैर म नहीं था, पर इन चीज़ों को तो ऑलमोस्ट बुरा माना जाता था, कुछ अजीब सा माना जाता था।
हम्म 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 हम्म। दौलत दौलत या
अब जब मैं देखती हूँ बाकी बच्चों की जिस तरह से परवरिश होती है, लोगों की जो प्रायोरिटीज़ हो गई हैं, जो एक तरह से एक हम लोग इंडिविजुअलिस्टिक हो गए हैं, आर्ट को सिर्फ एक शौकिया चीज़ मानते हैं, ग्रो करने का हिस्सा नहीं मानते। अ,
आप तो ऐसे बात कर रही हैं जैसे आप किसी बाबा आदम के ज़माने की हैं, है नहीं?
मेरा बुढ़ापा आ गया है। <laughs> ऐसा ही लग रहा है।
नहीं?
मेरे से जो बड़े हैं उनके साथ मुझे लगता है कि मेरी ज़्यादा नज़दीकी है, जबकि जो यंग लोग हैं लगता है कि वो किसी और ज़माने में बड़े हुए हैं।
हम्म। कभी आपको ऐसा लगा कि एकदम से परिवर्तन हो गया लोगों के सोचने में, सोच में?
<laughs> मेरे ख्याल से पिछले 10-20 सालों में, ये शायद ज़्यादा होगा कहना, लेकिन बाबरी मस्जिद के बाद से एक तरह से सोच अलग-अलग कई चीज़ें सामने उठ के आई हैं। फिर जो पूरा ओपनिंग ऑफ the market जैसे कहते हैं, ग्लोबलाइजेशन, उसका एक अलग असर पड़ा है। अमरीकियत जो हो गई है हर चीज़ में,
देखिए टेलीविज़न का बहुत बड़ा
बहुत बड़ा, मतलब बहुत बड़ा असर हुआ है।
लास्ट पाँच सालों में तो बहुत ही ज़्यादा। वो बहस, वो चर्चा इतनी सीमित हो गई है, एक तरह की हो गई है और थोपा जाता है एक तरह से एक आइडिया को। कोई डिबेट भी है तो उसका मकसद ऐसा लगता है कि कैसे हम कोई सोल्यूशन पे ना आए, कैसे दूरी और बढ़ा दें उस डिबेट से, बनस्बत कि ये सोचें कि भाई इस डिबेट से हम कॉमन मिलकर कुछ एक रिजॉल्व करने की कोशिश करें।
ये बताओ कि बचपने से मज़हब का कोई रोल था ज़िंदगी में? उड़ीसा की आप हैं, उड़ीसा में जनाब जगन्नाथ का मंदिर है, उड़ीसा पूरी या
जगन्नाथ मंदिर है, सेकंड लार्जेस्ट जगन्नाथ मंदिर हमारे घर के बिल्कुल पास है। तो वहाँ दादी के साथ मैं कई बार जाती थी, रथ यात्रा हम खींचते थे और वहाँ का प्रसाद खाते थे जिसमें बहुत दिलचस्पी थी। लेकिन घर के माहौल में उस तरह बहुत बढ़िया, बहुत ही टेस्टी, बिना कोई लहसुन प्याज ये सब, खड़ा मसाला जिसे कहते हैं उसका, और एकदम गाय का घी, और बहुत ही सादा लेकिन बहुत ही टेस्टी।
प्रसाद वहाँ का क्या था? अच्छा। हम्म।
पता नहीं क्या बात थी वहाँ के चावल में भी कुछ अलग <laughs> बात थी, दाल और सब्जियाँ अलग अलग तरह की वड़ियाँ होती थी, मिठाई तो दस तरह की सिर्फ रेगुलर भोग में होती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सब यादें बहुत ताज़ा हैं। लेकिन आ, मेरे दोनों पेरेंट्स लकीली उस तरह से रिलीजियस नहीं थे या रिचुअलिस्टिक नहीं थे। हमारे घर में कोई उस तरह की मूर्ति या मतलब मूर्ति थी पर वो स्कल्पचर के हिसाब से थी, तो not as a as a deity. Diwali के दिन दिया ज़रूर लगाते थे, फुलझड़ी जो बिना आवाज़ करने वाले पटाखों से हम खेला करते थे।
और रात को जुआ ज़रूर खेलते थे?
जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं खेलते थे।
नहीं खेलते? नहीं।
और नहीं, पर होली के दिन सूखे रंग लगाते थे। अभी तक अगर मैं कोई चीज़ मानती हूँ तो वो एक रिचुअल के हिसाब से राखी बांधती हूँ अपने भाई को, और उसमें भी कुछ वो खूबसूरत चीज़ है, और उसमें भी कोई मतलब टीका लगा के आरती करके कुछ नहीं, बस एक धागा होता है वो बांधती हूँ।
हम्म हम्म। खूबसूरत है वो तो।
अब तो बम्बई चली गई हूँ तो वो पोस्ट करती हूँ। पर हमारे घर में बचपन से हर मज़हब के लोग आते थे, हर तरह के लोग आते थे, कई और मुल्कों से लोग आते थे। तो एक चीज़ जो मैं सबसे ज़्यादा मैंने जो सीखी और जो इंटरनलाइज की, ये चीज़ें इज़्म के हिसाब से नहीं सीखी कि भाई सेक्युलर होना अच्छा है, फेमिनिस्ट होना अच्छा है, ये मतलब उस तरह की ये थियोरेटिकल सीख नहीं है। जो देखा वो अंदर, आप जिसको कहते हैं हिंदी में आत्मसात करते हैं, इंटरनलाइज करते हैं, और उसकी वजह से I think एक ओपननेस जो आई, एक लेसनिंग ऑफ प्रेजुडिस या एक तरह की सोच को, हाँ, खुला दिमाग जो एक विरासत में मिला है, for that I am truly grateful.
वो ठीक। खुला दिमाग। आपको ये मालूम है कि जगन्नाथ के सालबेग के गीत जगन्नाथ के ही श्रद्धा में लिखे गए साल भी कौन थे?
जी मुसलमान, एक मुसलमान थे और वो बल्कि पहले उनके रथ आने के पहले वहाँ पर एक झाड़ू जो दिया जाता था, which was like a you know devotion for the god, वो दिया करते थे।
नंदिता, अभी सबरीमाला का मंदिर खुला है, वहाँ पे लॉर्ड अयप्पा की मूर्ति के जब दर्शन से पहले एक सूफी का मज़ार है।
जी जी। हम्म। अच्छा,
हर आदमी वहाँ जाने से पहले एक विभूति लेता है, उनसे दुआ लेता है।
वहाँ जाते हैं,
वावर स्वामी जाने जाए बगैर आपका अयप्पा का दर्शन हो नहीं सकता है। ये ये ख़ास बात।
बिल्कुल। हम्म, नहीं ऐसे बहुत किस्से देश भर में हैं।
और रही बात उसके प्रसाद की, मैं आपको बता दूं, प्रसाद मैंने जो खाए वो आपने नहीं खाए।
<laughs>
गुरुवायूर का पायसम इतना इतना लजीज
आप जगन्नाथ का आरसा पिठा नेक्स्ट टाइम खाइएगा, वो भी उतना ही आपको पसंद आएगा।
और और तिरुपति का लड्डू, तिरुपति का लड्डू इतना बड़ा था।
<laughs> नहीं, खाने पीने में तो मुझे भी उतना ही शौक है जितना शायद आपको है।
हाँ, तो मेरे ख्याल में हमारे तीर्थ इसी वजह से हो गए हमारे भी।
तो <laughs> मैंने कोई तीर्थ नहीं किया, लेकिन हमारे देश भर में जितनी तरह का खान पान और भाषा, मैंने दस फिल्म, दस लैंग्वेजेस में फिल्में की हैं और उसकी वजह से अलग अलग जगहों में जाने को मिलता है। और हमारी जो डाइवर्सिटी है, हमारा ये पुराना क्लीशे है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, पर इसमें जो सच्चाई है वो I think हम लोग पूरी तरह से समझ नहीं पा रहे हैं और उसका, उसको हम नज़रअंदाज कर रहे हैं कहीं पर।
नंदिता, आप ये बताएं कि अगर आप रिफ्लेक्ट करें, यानी ये भूल जाइए आपके इस वक्त आप एक टेलीविज़न इंटरव्यू, हाँ भूल चुकी हैं आप, बस इतना बताइए आप संजीदगी से कि आपकी ज़िंदगी का तत्व
जी, मैं भूल ही चुकी हूँ, हम तो कितनी बातें कर रहे हैं। <laughs> जी। हम्म,
क्या है,
कहना तो बहुत मुश्किल है।
क्या हासिल किया आपने या कुछ नहीं?
हासिल तो मैं नहीं कहूँगी, हासिल करने की कभी कोशिश नहीं की और हासिल करने को मकसद नहीं बनाया, लेकिन जर्नी को इम्पोर्टेंस हमेशा दी।
एक सहारा दूं,
अगर तत्व, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें डिपेंड करता है आप किस चीज़ पे बात कर रहे हैं, किस चीज़ पे काम कर रहे हैं। जैसे लोग कहते हैं आपका एक कोर पैशन क्या है इश्यू में, क्योंकि मेरा कोई पेट इश्यू नहीं है।
वही।
किसी का पानी होता है, किसी का विमेंस राइट्स होता है, किसी का बच्चों का होता है, किसी का एंटी कम्युनलिज्म होता है वगैरह। और सब कहते हैं तुम बहुत ही तुम्हारी ज़िंदगी में बिखराव है, क्योंकि हर चीज़ में I feel passionate. अभी हो सकता है कुछ हुआ हो तो जब बाबरी मस्जिद गिरा था तो वो सबसे ज़्यादा अहम था। जब कोई हादसा हो जाता है, जब बदायूं का केस होता है तो उससे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है। हाँ, कभी कुछ और चीज़ होती है। अगर मैं फिराक कर रही थी तो बाकी सब चीज़ें भूल के उसमें डूब गई थी। तो हर टाइम पे अलग चीज़ें आती हैं, लेकिन जर्नी एक अपने आप की जो एक अंदरूनी, एक इंटरनल जर्नी एक है, स्पिरिचुअल जर्नी है, और जो बाहर के साथ एक जुड़ के काम करने की जो जर्नी है, उसकी दूरी अगर कम होती जाए, और इसको समझा मतलब कह पाना मुश्किल है क्योंकि खुद मैं पूरी तरह से उसको नहीं समझी हूँ तो आर्टिकुलेट करना मुश्किल है, लेकिन वो पैरेलल जर्नीज चल रही हैं।
अगर अगर मीर का ये शेर पढ़ा जाए, यही जाना कि कुछ नहीं जाना, सो भी एक उम्र में हुआ मालूम,
जी। हम्म, बिल्कुल, वाह क्या बात है। I think that encapsulates it.
है ना?
जी बिल्कुल। <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
अब देश बड़े संकल्प लेकर।